हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में। जी हाँ, ये जो सिनारेस्ट टैबलेट है ना, खासकर डॉक्टर कब देते हैं? जब किसी को बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, सर्दी के साथ साथ जुकाम होता है, बंद नाक होती है, हेडक पूरा यहाँ पे होने लगता है, ये जकड़न हो जाता है, बुखार वगैरह की समस्या आती है, तो कंप्लीट साइनस के आपके प्रॉब्लम में और सर्दी जुकाम बुखार को दूर करने के लिए ये टैबलेट डॉक्टर की पहली पसंद होगी। तो आज हम जानेंगे इस सिनारेस्ट टैबलेट के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस टैबलेट के हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, सिनारेस्ट टैबलेट के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लें तो क्या है, तीन चीज मिली होगी। सबसे पहले है पैरासीटामोल जो कि 500 mg मिला होगा, फेनिलफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड जो कि 10 mg मिला होगा, क्लोरफेनरामिन मेलिएट जो कि 2 मिलीग्राम के अमाउंट में इस टैबलेट के अंदर मिला होगा। एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आती है जिसकी कीमत निन्यानवे रुपया के आसपास आ जाती है और सेंटोर फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड इसको बनाती है जो कि एक बहुत ही मानी जानी कंपनी है। फिर अगर हम बात करते हैं ना इसके यूजेस की, तो जैसा कि हमने बताया जुकाम, कॉमन कोल्ड के सिम्टम में डॉक्टर इसे देते हैं। अब जब जब जुकाम आएगा, कोल्ड आएगा, तो जकड़न भी होगा, बंद नाक वाली समस्या भी होगी, बुखार भी होगा, सिर दर्द भी होगा, है ना। तो ओवरऑल आपके जुकाम को तो ठीक किया ही किया, बंद नाक वाली समस्या को ठीक कर दिया, फीवर बुखार को भी ठीक कर दिया, हेडेक बना है सिर दर्द उसको भी ठीक कर दिया, और बहुत ज्यादा पेन वाली समस्या है तो उसको भी ठीक कर दिया। तो इस प्रकार से एक इस टैबलेट की गोली में ढेर सारे फायदे दिखते हैं और ये ढेर सारे फायदे इन कंटेंट के द्वारा आ रहे हैं। अब इन कंटेंट का मेन मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, काम करने का तरीका क्या है, तो समझिएगा। सबसे पहले इसमें जो पैरासीटामॉल मिला है 500 mg, ये एक तरह से non steroidal anti inflammatory category की ड्रग है, जिसके अंदर क्या प्रॉपर्टी होती है, स्ट्रॉन्ग एंटीपायरेटिक होता है और माइल्ड एनाल्जेसिक, मतलब फीवर रिड्यूस करता है बहुत अच्छे से और पेन भी थोड़ा बहुत रिड्यूस कर देता है। फेनिलफ्रीन की बात कर ले तो भैया ये क्या करेगा, जो फीवर है पेन है उसको दूर कर दिया। फेनिलफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड की बात कर ले तो ये नेजल डीकंजेस्टेंट है, मतलब नाक की जो ब्लड वेसल डायलेट हो गई थी, नाक बंद हो गया था, सांस अच्छे से नहीं ले पा रहे थे, उन्हीं ब्लड वेसल को नैरो करने का काम करता है, जिससे नाक खुल जाएगा और बंद नाक की समस्या से भी राहत मिल जाएगी। तो फेनिलफ्रीन इस तरीके से वर्क किया। फिर अगर क्लोरफेनरामिन मेलिएट की बात कर लेना तो इसके अंदर एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी होती है, जो कि आपका जो एलर्जी के सिम्टम यानी नाक से पानी आना, आंख से पानी आना, छींक आना, इन सभी एलर्जिक सिम्टम को दूर करने के लिए क्लोरफेनामिन मेलिएट यूज होगा। तो इस प्रकार से पैरासीटामॉल, फेनिलफ्रिन, क्लोरफेनामिन मेलिएट, ये तीनों का तीनों मिलकर आपका बुखार दूर किए, दर्द दूर किए, बंद नाक सही किए और जो एलर्जिक सिम्टम है उसको भी दूर करके आपको राहत दिला दिए। फिर अगर हम बात करते हैं इसके डोजेस, सही डोज क्या होगा, तो भैया सही डोज हमेशा आपके डॉक्टर के हिसाब से रहना चाहिए, क्योंकि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से डोज देते हैं। वैसे एडल्ट की बात कर ले तो दो से चार टैबलेट आप दिन भर में ले सकते हो। कोशिश कीजिए दो टैबलेट या तीन टैबलेट ही लेने की। सिंगल एक बार में दो टैबलेट ज़्यादा से ज़्यादा लोगे, कोशिश करो एक ही टैबलेट लेने की, अच्छा असर करता है। सात दिन तक बराबर लेते रहो, अगर नहीं बन रहा है या अच्छे नहीं हो रहा है तो सात दिन तक बराबर लेने पर अच्छे से पूरा जड़ से मिटा देता है। खाने के बाद लेना चाहिए, खाली पेट नहीं लेना चाहिए। फिर अगर हम बात करते हैं प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है, तो भैया इस सिनारेस्ट टैबलेट के साथ आपको अल्कोहल का कंजप्शन नहीं करना है, बहुत ज़्यादा ड्राउजीनेस या बहुत सुस्ती फील होगी। साथ ही साथ अदर मेडिकेशन जिसमें पैरासीटामॉल प्रेजेंट है उसके साथ न ले, क्योंकि इसमें ऑलरेडी 500 सौ एम जी पैरासीटामॉल है, तो और ज़्यादा पैरासीटामॉल लोगे तो दिक्कत होगा। प्रेग्नेंट वुमेन है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, वो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही ले। साथ ही साथ लीवर वाले डिजीज वाले पेशेंट है तो आप भी डोज एडजस्ट करके कम डोज में ले, ठीक है। तो ये कुछ सावधानियां इन लोग को रखनी है। अगर हम साइड इफेक्ट की बात कर लें तो देखो वैसे तो जल्दी नहीं आएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा ओवरडोज ले लिया, सूट नहीं किया तो थोड़ा सा स्लीपीनेस फील होगा, थोड़ा सा माउथ में ड्राइनेस फील होगा, थोड़ा सा ड्राउजीनेस यानी उबासी रहेगी और जी मचला सकता है। तो ये कुछ रेयर है, अगर सही तरीके से यूज करेंगे तो नहीं आएगा। सो, ये था आपका सिनारेस्ट टैबलेट, जो कि बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही अच्छी टैबलेट होती है। आपने कभी ना कभी देखी होगी, खाई जरूर होगी। सर्दी जुकाम, बंद नाक, बुखार आदि समस्या को ट्रीट करने के लिए डॉक्टर की पहली पसंद ये टैबलेट है। इसी तरीके से ढेर सारी दवाइयों की जानकारी, स्वास्थ्य से रिलेटेड बीमारियों की जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। प्लेलिस्ट वगैरह विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए, सीधा रेस्ट खाते रहिए। Thank you so much, all the very best.